कहते हैं इंसान अपनी एक तिहाई जिंदगी ट्रेवल करने में बिता देता है कि इस ट्रेवल में हमें काफी सारी चीजों को अपने साथ लेकर ट्रेवल करना पड़ता है इसके लिए बैग्स की जरुरत पड़ती हैं बैग्स कई तरह के हो सकते हैं और आज कल स्टाइलिश बैग्स का चलन ऐसे में जादा है अगर बात करें बैग मैनुफेक्ट्रिंग बिजनस की तो अगर आप उसे शुरू करना चाहते हैं तो आप बिलकुल सही जगा आया है आज I.I.D. Institute for Industrial Development आपके लिए लिए कराया है बैग मैनुफेक्ट्रिंग बिजनस की पूरी जानकारी इस इंडस्ट्रियल डोकुमेंटरी में तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं टाइपस ओफ बैग मैनुफेक्ट्रिंग की हैंड बैग्स, ट्रेवल बैग्स, सूटकेज, लगेज बैग्स, स्कूल्स और कॉलेज बैग्स बैग्स मैनुफेक्ट्रिंग यूनिट स्टार्ट करने के लिए आपको जिन रौ मैटीरियल की जरूरत होगी वो हैं लाइन, जिपर, पुलर, मैश, बकल, नोन वोवन फॉर्म, थ्रेड, मशीन तो चलिए बात करते हैं बैग्स मैनुफेक्ट्रिंग यूनिट स्टार्ट करने के लिए कितने तरहां के मशीनों की अवश्यक्ता है एक बैग बनाने के लिए सबसे पहले बाजार से रौ माटीरियल को चेक करकर लाया जाता है फिर बैग के लिए इस्तमाल में आने वाले फैब्रिक्स को डिजाइट साइज के हिसाब से कट किया जाता है फैब्रिक्स को काटने के बाद उसमें जरूरी कॉम्पोनेंस जैसे बकल, चेन, आदी को लगाया जाता है जिसे चेक करने के बाद सिलाई की जाती है एक बाद सिलाई पूरी हो जाए फिर उसे चेक किया जाता है कि बैग सही साइज और पूरे कॉम्पोनेंस के साथ सिला है या नहीं इसके बाद फिनिशिंग की प्रकरिया होती है बैग की फिनिशिंग के बाद उसकी पैकिंग की जाती है और मार्केट में सप्लाई कर दिया जाता है एरिया इस बिजनस को शुरू करने के लिए आपको कम से कम 1200 से लेकर 1500 स्क्वेर फीट एरिया की जरुत होगी इस एरिया के अंदर आप असानी से अपने युनियट को स्थाबित कर सकते हैं इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए आपको कम से कम 15-18 लोगों की जरुरत होगी जिसमें 8-10 स्किल्ट, 5-7 अंस्किल्ट, एक सूपरवाइजर के साथ-साथ एक अकाउंटन्ट हो सकते हैं इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए आपको जिन मशीनों की आवशकता है वो 12 लाग से लेकर 15 लाग रुपए में आसानी से प्राप्त किया जा सकता है इसके साथ ही हमें 7-8 लाग रुपए का वरकिंग कैपिटल की जरुरत होगी इस हिसाब से आपकी टोटल इन्वेस्मेंट लगभग 17-20 लाग रुपए तक हो सकती है अगर हम बात करें प्रॉफिट की तो एक इंप्लॉई 8 घंटों की शिफ्ट में 12 बैक्स बना रहा है तो उस अकॉर्डिंग हम 15 मशीनों के साथ एक दिन में 180 बैक्स बना सकते हैं एक बैक की टोटल मैनिफेक्चरिंग कॉस्ट लगभग 3,5 रुपए आती है और उसे 400 से लेकर 4,5 रुपए तक में मार्केट में सेल कर दिया जाता है इस हिसाब से हम एक दिन में कम से कम 10,000 रुपए तक का प्रॉफिट कमा सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी बैक मेनिफेक्चरिंग यूनिट को शुरू करने के लिए आपको लगभग 5 से 7 किलोवर्ट बिजली के लोड की अवशकता होगी मार्केटिंग आप अपने प्रॉडेक्ट्स को होल सेल में सप्लाई कर सकते हैं और आप चाहें तो अपने प्रॉडेक्ट्स को रीटेल या ऑनलाइन भी भी सकते हैं और अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हैं अगर आपको बैक मेनिफेक्चरिंग बिजनस को शुरू करने के लिए किसी भी एक्सपर्ट एडवाईस या गाइडेंस की जरुवत है तो आप हमारे कॉंटेक्ट नमबर 76076 5555 74087 33333 और इमेल आईडी support at iid.org.in के थूँ संपर्क कर सकते हैं साथ ही आप हमारी वेबसाइड www.ird.org.in पर भी विजिट कर सकते हैं झाल सकते हैं